A very special good morning to all of you my lovely students. तो कैसे हैं आप लोग?
उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आ दोस्तों आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और बहुत ज़्यादा वीवीआई भी होगी, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग paramedical में पूछे गए गणित के कठिन प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। बच्चों आप लोगों की डिमांड पे काफ़ी बच्चे मुझे क्वेश्चंस भेजा करते थे, बोलते थे सर ये क्वेश्चन नहीं बना, ये इस ईयर से पूछा है सर, इसको कौन से मेथड से बनाएंगे, कैसे होगा। तो मैंने सोचा चलिए आप सभी के क्वेश्चन को कलेक्ट कर लिया जाए और उसके बाद एक वीडियो के रूप में जो है आप लोग को वीडियो सॉल्यूशन के रूप में इसको बता दिया जाए। तो बच्चों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि मैंने टफ टफ क्वेश्चंस को कवर किया है और बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक में, घबराना नहीं है, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक में जो है हम लोग बनाएंगे, बुक से थोड़ा हटकर बनाएंगे, है ना। चलिए तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलिए
चलिए देखिएगा गाइस, पहला क्वेश्चन है, if the price of sugar increases by twenty percent then what percentage of it consumption should be reduced so that there is no change in the expenditure, है ना। यानी चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च में कोई परिवर्तन ना हो। ठीक है, तो बताइए पहले आप लोग इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको हम लोग ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे और ऐसे क्वेश्चन जो है ना गाइस पूछ ले जाते हैं आपके परीक्षा में। तो इसको कैसे सॉल्व कीजिएगा पहले आप लोग आंसर दीजिए, फिर मैं आपको बेहद आसान ट्रिक बताने वाला हूँ। ठीक है, बताइए क्या आंसर होगा। वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थियों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है ना, वो देखिए वो सही है। अब देखिए करना क्या है आपको, तो याद रखना, देखिए चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होती है। ठीक है, तो पूछा गया है उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च में कोई परिवर्तन ना हो, तो आपको निकालना क्या है कितने प्रतिशत की कमी हुई है। वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थियों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है पचास बटा तीन परसेंट, वो सही है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्वेश्चंस को अच्छे से फिर से एक बार रीड करना होगा। देखिए चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए, है ना, यानी आपको कमी प्रतिशत जो है निकालना है। देखिए कमी प्रतिशत जो है आपको क्वेश्चंस में पूछा गया है, तो यहाँ पर कमी प्रतिशत आपको निकालना है। ठीक है, हम लोगों ने कमी प्रतिशत लिख दिया। अब आपको क्या करना है गाइस, अब आपको देखिए यहाँ पर चीनी के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो बीस परसेंट की वृद्धि होती है। तो सबसे पहले आपको बीस परसेंट लिख लेना है। ठीक है, बीस परसेंट लिख देंगे, फिर बटा में कर दीजिएगा। अब देखिए अब क्या बोल रहे हैं, बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है, यानी कोई भी चीज़ अपने आप में सौ परसेंट होता है। अब उसमें भैया बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो प्लस बीस परसेंट हो जाएगा, है ना। तो कितना हो जाएगा ये, तो एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा, है ना, और गुना में सौ आ जाएगा। आ गया ना समझ में, परसेंट से परसेंटेज काट दो, एक जीरो से एक जीरो काट दो और दो छक्के बारह हो जाएगा, और इसको भी दो के टेबल से काट दो, ये पचास बार में चला जाएगा और ये तीन बार में चला जाएगा, तो कितना आ गया पचास बटा तीन, यानी इसको सोलह पूर्णांक दो बटा तीन भी लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। कभी कभी आंसर में पचास बटा तीन ना दे तो सोलह पूर्णांक दो बटा सोलह पूर्णांक दो बटा तीन भी देगा, तो आप लोग घबराइएगा मत, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट भी इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिएगा गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है, if A is twenty percent less than B then B is what percentage more than A, यानी A अगर B से बीस परसेंट कम हो तो B A से कितना प्रतिशत अधिक है, है ना। तो देखिए A और B का बात हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए A जो है ना, A वो B से बीस परसेंट कम है, तो कहने का मतलब B जो है वो सौ होगा, समझ में आ रहा है ना। अब A का यहाँ पर बात हुआ है कि A जो है इससे B से बीस परसेंट कम है, तो A तो A तो हमको पता नहीं है, तो B जो है हम लोग सौ मान लेते हैं। अब इसी B से ना A बीस परसेंट कम है तो हम लोग कह देते हैं ये अस्सी होगा, आ गया ना समझ में। अब निकालना क्या है, तो B जो है A से कितना प्रतिशत अधिक है, ठीक है। हमको प्रतिशत निकालना है कि B जो है A से कितना प्रतिशत अधिक है, तो कैसे निकलेगा। सबसे पहले आप लोग को देखिए संख्या में ये कितना अधिक है, यानी संख्या में B जो है A से कितना अधिक है, तो आप लोग बोलिएगा कि 20 अधिक है क्योंकि ये 100 है और ये 80 है। अब 100 में से 80 घटा दीजिएगा तो 20 आ गया, यानी संख्या में 20 है लेकिन परसेंटेज में निकालना है तो 20 बटा आप क्या कीजिएगा, अब किससे अधिक है तो ए से अधिक है ना ये। अब देखिए बी जो है ए से कितना प्रतिशत अधिक है, तो देखिए संख्या में 20 है तो 20 लिख देना है यहाँ पे। किसकी तुलना में अधिक है जी, तो ए की तुलना में अधिक है तो ए का वैल्यू लिख देना है कितना 80 है और गुना में 100 कर दीजिएगा, इतने को सॉल्व कर दीजिए। देखिए 20 चौके 80 और 25 चौके 100, तो कितना आ गया आंसर 25 परसेंट आ गया, यानी बी ए से कितना प्रतिशत अधिक है तो 25 प्रतिशत अधिक है। बस इतना समझ में आ गया, बस हो गया। और लेकिन आपको इतना भी नहीं करना है तो सबसे बढ़िया क्या है, आप लोग मैं जो पहला मेथड बताया था उसी से सॉल्व कीजिएगा। कैसे कीजिएगा, तो देखिए सबसे पहले 20 परसेंट लिख देना है आपको, 20 परसेंट लिख देना है। अब बोला क्या गया है कि भैया 20 परसेंट कम, 20 परसेंट कम बोला है ना, तो बट्टा में 80 कर देना है। अगर 20 परसेंट अधिक बोलता तो 100 प्लस 20 यानी 120 लिख देते, लेकिन यहाँ पर 20 परसेंट कम बोला है तो हम लोग क्या करेंगे, 100 परसेंट माइनस बीस कर देंगे। अगर कम कहेगा तो 100 परसेंट में से आपको घटा देना है। आप सभी लोग को पता है कोई भी चीज़ अपने आप में 100 परसेंट होता है, है ना। तो 100 परसेंट अगर ज़्यादा बोले तो 100 परसेंट में उतनी संख्या को ऐड कर देना है, अगर कम बोले तो 100 परसेंट में उतनी संख्या को घटा देना है। तो 20 बटा अस्सी गुना सौ हो जाएगा। बस इतने को सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा आंसर। उतना माथा पेची करने का कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ।
चलिए देखिएगा गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चंस आपके paramedical 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग प्रीवियस ईयर उठाकर देख सकते हैं, बिल्कुल यही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा हुआ था। तो चलिए कैसे सॉल्व करते हैं इसको देखिएगा। क्वेश्चन है X's income is 60% more than Y's income and Y's income is 40% more than Z's income, है ना। Then what percentage of X's income is more than Z's income. देखिए कहने का मतलब क्या है क्वेश्चंस का कि X की आय Y की आय से 60% अधिक है तथा Y की आय Z की आय से 40% अधिक है, तो X की आय Z की आय से कितने प्रतिशत अधिक है आपको यही बताना है। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है आप लोगों को, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आपको X, Y और Z लिख देना है। क्यों लिखना है? क्योंकि क्वेश्चंस में X, Y, Z का ही बात हुआ है, है ना। अब आपको ऐसे क्वेश्चंस में यदि क्वेश्चंस का पैटर्न कुछ इस तरह से रहे कि X की आय Y की आय से इतने प्रतिशत अधिक है, फिर Y की आय Z की आय से इतने प्रतिशत अधिक है, है ना। तो यहाँ पर तीनों चीज़ आ गया ना, X, Y, Z तीनों आ गए। तो यहाँ से शुरुआत जो करना है ना आपको Z की आय से करना है, ठीक है। तो Z की आय से कैसे कीजिएगा तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला है, देखिए Y की आय Z की आय से 40% अधिक है, ठीक है। तो हम लोग भैया मान लेते हैं Z की आय 100 रुपया है, ठीक है। Z की आय हम लोगों ने 100 रुपया मान लिया। अब क्या बोल रहा है, तो देखिए Y की जो आय है Z की आय से, यानी इस Y का जो इनकम है Z की इनकम से 40% अधिक है, तो ये कितना हो जाएगा, तो 140 हो जाएगा, है ना। अब फिर ऊपर चढ़िए, नीचे से देखिए क्वेश्चंस को सॉल्व करना है आपको, यानी ऐसे इस स्टेप से सॉल्व करना है। Y की आय Z की आय से इतने प्रतिशत अधिक है, तो सबसे पहले Z की आय को आपको लिख लेना है, 100 रुपया होगी। फिर Y की आय जो है Z की आय से 40% अधिक बोला गया था, तो मैंने 140 कर लिया। अब देखिए, अब क्वेश्चंस ऊपर से पढ़िए, ऊपर वाला स्टेप पढ़िए, तो बोला है X की जो आय है Y की आय से 60% अधिक है। अब यहाँ पर देखिए X की जो आय है ना Y की आय से, यानी Y की आय कितनी है 140 है, तो इससे ये 60% अधिक है, यानी कहने का मतलब कितना हो जाएगा, 60% अधिक बोला है तो कितना हो जाएगा, वेरी गुड 160% होगा, परसेंट हटेगा तो बटा में 100 आ जाएगा। आ गया ना समझ में। अब दो जीरो से दो जीरो काट दो, अब 14 को 16 से गुना करोगे तो कितना आ जाएगा, कीजिए गुना, सभी विद्यार्थी गुना करेंगे तो देखिए छः चौके चौबीस हो जाएगा, और चार और छः दस, दस टू बारह, तो एक और ये दो, दो सौ चौबीस आएगा, ठीक है गाइस। तो x की आय कितना आ गया, 224 आ गया। यानी देखिए z की आय 100 रुपया था और y की जो आय है 140 रुपया था और x की आय 224 रुपया था। तो अब देखिए, अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो x की आय z की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, तो देखिए तो संख्या में कितनी अधिक है, x की आय z की आय से संख्या में कितनी अधिक है, तो 124 अधिक है, लेकिन आपको प्रतिशत निकालना है, है ना। तो प्रतिशत कैसे निकलेगा, यानी x की आय z की आय से कितने प्रतिशत अधिक है ये निकालना है। तो संख्या में तो 124 है तो 124 लिख लेना है। और पूछा क्या गया है आपसे, x की आय z की आय यानी z की तुलना में पूछा है, तो बट्टा में 100 कर दीजिएगा, फिर गुना में 100 कर दीजिएगा, 100 से 100 काट दीजिए, तो कितने प्रतिशत अधिक हुई, तो 124 प्रतिशत अधिक हुई। किसकी आय, x की आय, किसकी तुलना में, z की तुलना में, है ना। देखिए यहाँ पर जिसका तुलना में पूछेगा उसी को बट्टा में लिखना है, ठीक है। देखिए निकालना क्या था आपको, x की आय निकालना था, तो हम लोगों ने संख्या में तो चौबीस, एक सौ चौबीस अधिक है तो 124 लिख दिया था, लेकिन अब किसकी तुलना में x की आय अधिक है ये भी तो देखना है ना, तो z की तुलना में था ना, तो बट्टा में z की ही आय लिखना है, तो z की आय बट्टा में 100 कर देंगे, फिर गुना में 100 कर देंगे, 100 से 100 कट गया तो 124% जो है x की आय z की आय से अधिक है, ठीक है। मैं स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ आप लोगों को ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ये एक आदमी है जो अपनी आय का पाँच प्रतिशत निर्धन कोष में दान कर देता है, शेष आय का शेष आय का बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा करता है और अंत में जो है उसके पास उन्नीस सौ उन्नीस रुपया बच जाता है, तो उसकी आय कितनी है यही बताना है। तो देखिए बच्चों, जब भी ऐसा प्रश्न आए यानी आय और व्यय पर आधारित प्रश्न आए, इनकम और एक्सपेंडिचर से रिलेटेड क्वेश्चन आए, ठीक है, तो क्या करना है, देखिए पूछा है ना उसकी आय कितनी है, तो आय जो है आपको क्या मान लेना है, आय जो है आपको हंड्रेड एक्स मान लेना है, ठीक है, हंड्रेड एक्स मान लेना है, उसकी आय है। अब देखिए ये क्या करता है, ये अपनी आय का पाँच प्रतिशत निर्धन कोष में दे देता है। तो आइए निर्धन कोष में यानी हेल्पलेस लोगों की मदद हो सके। देखिए कितना अच्छा आदमी है कि अपनी आय का, यानी इसकी आय कितनी है, सौ एक्स है, तो अपनी आय का का मतलब गुना पाँच प्रतिशत यानी पाँच परसेंटेज को हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, तो कितना दे दिया बच्चों, अपनी आय का पाँच प्रतिशत यानी पाँच एक्स जो है निर्धन में दे दिया, निर्धन कोष में। देखिए आय था उसका सौ एक्स, लेकिन अपनी आय का का मतलब गुना और पाँच प्रतिशत, तो पाँच और प्रतिशत को हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, तो कितना दे दिया ये निर्धन कोष में, पाँच एक्स दे दिया, ठीक है, पाँच एक्स दे दिया। अब उसके बाद बोल रहा है शेष आय का बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा करता है। देखिए सेविंग भी कर रहा है, ठीक है, सेविंग भी करता है, बचत बैंक में क्या करता है, शेष आय का, शेष कितना बचा, देखिए तो सौ रुपया कमाया, ठीक है, पाँच एक्स निर्धन कोष को दे दिया, तो अभी शेष कितना बचा अभी बताइए, तो सौ रुपया कमा रहा है, आय है उसकी, पाँच रुपया निर्धन कोष में दे दिया, तो अभी भी उसके पास कितना बचा भाई, शेष आय का, शेष आय का मतलब क्या, यानी शेष कितना बचा, सौ एक्स कमाया, पाँच निर्धन कोष में दे दिया, तो शेष कितना बचा, पंचानवे, तो शेष आय यानी पंचानवे एक्स, अब फिर यहाँ पे का है, शेष आय का बीस प्रतिशत, देखिए बीस प्रतिशत यानी इसका बीस प्रतिशत जो है बचत बैंक में जमा करता है, तो काटिए तो बीस पच्चीस सौ आ जाएगा और ये उन्नीस पच्चीस पंचानवे हो जाएगा, यानी उन्नीस एक्स जो है ये बचत बैंक में जमा कर दिया, ठीक है बच्चों। यानी यहाँ से मैं पूछूं कितना बचत बैंक में जमा किया, उन्नीस एक्स, ठीक है। देखिए बच्चों आय था इसका कितना, सौ एक्स रुपया था, ठीक है, सौ एक्स रुपया था और पाँच एक्स तो निर्धन कोष में दे दिया और बचत बैंक में उन्नीस एक्स जमा कर दिया, यानी यहाँ से कितना खर्चा एक तरह से हो गया इसको, तो उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस एक्स खर्चा हो गया है, यानी सौ एक्स कमाया था ना तो चौबीस एक्स खर्चा कर दिया। अब बोल रहा है कि अंत में उसके पास उन्नीस सौ उन्नीस रुपये बच जाता है। तो एक चीज़ बताइए, एक्स के फॉर्म में कितना रुपये बचा, देखिए तो सौ एक्स कमाया और चौबीस एक्स खर्चा कर दिया, तो कितना बचा एक्स के फॉर्म में, यानी एक्स के फॉर्म में कितना बचा उसके पास, मुझे ये बताइए पहले आप लोग। तो एक्स के फॉर्म में यानी सौ में से चौबीस को घटाइएगा, चौबीस एक्स को, तो कितना आ जाएगा देखिए तो, तो ये बच्चों आ जाएगा आपका कितना, वेरी गुड, छिहत्तर। तो छिहत्तर एक्स जो है अभी एक्स के फॉर्म में बचाया है, है ना, तो छिहत्तर एक्स एक्स के फॉर्म में बचाया और संख्या में कितना है, देखिए संख्या में उन्नीस सौ उन्नीस रुपये बचा रहा है, यानी यहाँ पर भी बचत और यहाँ पर भी बचत। मैथ में इक्वल करना अगर सीख गए तो आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक्स के फॉर्म में छिहत्तर एक्स बचाया है और संख्या के फॉर्म में उन्नीस सौ उन्नीस रुपये बचाया है। तो इसको काटिए, अब इसको काटिएगा ना बच्चों, तो ये बच्चों यहाँ पर बताइए कितना आ जाएगा, काटिए इसको। तो बच्चों जब हम लोग 1919 को काटेंगे छिहत्तर के पार से तो ये पच्चीस दशमलव दो पाँच बार में चला जाएगा, यानी x बराबर कितना आ जाएगा पच्चीस दशमलव दो पाँच। और हमसे पूछा क्या है उसकी आय कितनी है, आय कितनी है, तो आय हम लोगों ने क्या माना था, देखो तो आय क्या माना था, सौ एक्स माना था ना, यानी सौ, और एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, कितना आ गया है पच्चीस दशमलव दो पाँच, यानी इसी में गुना कर दीजिएगा पच्चीस दशमलव दो पाँच से। तो देखो तो दो दस, दो डिजिट के पहले दशमलव है तो दो जीरो से कट जाएगा, दो डिजिट के पहले दशमलव है ना तो ये दो जीरो कट जाएगा, तो कितना आ गया है पच्चीस सौ पच्चीस रुपये। इतना आया है बच्चों आपका आंसर। हाँ जी, पच्चीस सौ पच्चीस रुपये आ जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। आइए एक और क्वेश्चन बनाते हैं इसी से रिलेटेड, ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला प्रश्न है, नीलम अपने कुल आय का 20% मकान के किराए पर तथा शेष का 70% घरेलू मदों पर खर्च कर दी है। यदि वह छत्तीस सौ रुपये की बचत करती है तो उसकी कुल आय कितनी है। बच्चों मैंने क्या बताया था, सबसे पहले तो आपको आय जो है, कुल आय, उसको मान लेना है सौ एक्स, सौ एक्स उसकी कुल आय थी, ठीक है। अब इसके बाद जो है वो अपनी कुल आय का 20%, देखिए 20% मकान के किराए पर, अगर मैं पूछूं यहाँ पे मकान के किराए पर, बात करूँ मैं मकान के किराए पर उसने कितना खर्च किया, तो बोल रहा है कि कुल आय का बीस प्रतिशत, यानी कुल आय कितनी थी, सौ एक्स थी, तो इसका बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत को हटाइएगा बट्टा में सौ आ जाएगा। तो आप ही बताइए कितना खर्च कर दी मकान पे, तो इसने बीस एक्स रुपया खर्च कर दिया, ठीक है। तो बीस एक्स जो है मकान के किराए पे इन्होंने खर्च कर दिया। अब बोल रहा है इसके बाद शेष का सत्तर प्रतिशत, तो शेष का सत्तर प्रतिशत घरेलू मदों पर खर्च कर दी है ये, है ना, घरेलू सामान वगैरह पे। तो यहाँ पे मैं बात करूँ घरेलू मदों पर, है ना, घरेलू मदों पर क्या बोल रहा है, शेष का, शेष का सत्तर प्रतिशत। तो शेष कितना बचा, देखिए तो सौ एक्स आया था, बीस एक्स खर्चा हो गया, तो शेष कितना बचा, सौ रुपया था, बीस खर्चा हो गया, तो शेष कितना बचा, अस्सी बचा ना, तो अस्सी का सत्तर प्रतिशत, क्योंकि बोला है शेष का सत्तर प्रतिशत, यानी अस्सी का का मतलब गुना सत्तर और परसेंटेज को हटाएंगे बटा में सौ आ जाएगा। देखिए दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए तो यहाँ से पता चल जाएगा आठों सत्ते छप्पन, तो छप्पन एक्स जो है इन्होंने घरेलू मदों पर खर्चा कर दिया, ठीक है, ठीक है, इतना तो समझ गए। अब मुझे ये बताइए, आय था सौ एक्स रुपया, ठीक है, और मकान के किराए पे इन्होंने बीस खर्चा किया, घरेलू मदों पर छप्पन खर्चा किया, ठीक है, यानी देखिए कमाती थी ये सौ रुपया, लेकिन बीस एक्स इन्होंने खर्चा किया मकान के किराए पे, छप्पन एक्स घरेलू सामान पर, तो कितना खर्चा हुआ टोटल यहाँ से, छिहत्तर एक्स हो गया, यानी कुल आय सौ था, छिहत्तर खर्चा हो गया, बचा कितना होगा बताइए, कितना बचा होगा बच्चों? हाँ जी कितना बचा होगा, वेरी गुड, चौबीस एक्स बचा होगा। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि इनके पास बचा हुआ राशि कितना है, चौबीस एक्स है, एक्स के फॉर्म में चौबीस एक्स बचा है, लेकिन बोल रहा है कि रुपया के फॉर्म में उन्होंने छत्तीस सौ की बचत की है, तो ये बराबर हो जाएगा बचत से बचत, समझ में आया, यानी एक्स के फॉर्म में इन्होंने चौबीस एक्स बचत किया और रुपया के फॉर्म में छत्तीस सौ रुपया का बचत किया, तो बचत बराबर बचत, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ में भाग लगाइए ना चौबीस से, तो कितना हो जाएगा बच्चों, इसको काटिएगा ना, हाँ इसको काटिए तो कितना बार में जाता है, काटिए बच्चों, छत्तीस सौ को काटिए चौबीस के पहाड़ से, देखिए जब काटिएगा ना तो ये एग्जैक्ट डेढ़ सौ बार में चला जाएगा, आप लोग करके देखिएगा डेढ़ सौ बार में चला जाएगा ये एग्जैक्ट, ठीक है। तो x बराबर क्या आ गया, डेढ़ सौ आ गया। पूछा क्या है, उसकी कुल आय कितनी है, तो कुल आय कितना माना था आप लोगों ने, सौ एक्स माना था, तो सौ और x का मान कितना आया है, डेढ़ सौ आया है, तो आप ही बताइए डेढ़ सौ गुने सौ यानी पंद्रह हज़ार उनकी कुल आय थी। समझ में आ रहा है बच्चों, जल्दी से एक बार मैसेज कर दीजिए, समझ में आ रहा है ऐसा क्वेश्चन। तो चलिए बच्चों, ये क्वेश्चन मैं आपको एज ए होमवर्क देता हूँ, आय और व्यय से संबंधित है, क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। गोपाल अपनी मासिक आय का तीस प्रतिशत भोजन पर खर्च किया, शेष का चालीस प्रतिशत परिवहन पर खर्च करता है, इसके बाद शेष का पचास प्रतिशत बचाता है, है ना। और इसकी बोला है कि यदि मासिक आय अट्ठारह हज़ार चार सौ हो तो वह प्रति माह कितना रुपये बचाएगा। देखिए चार ऑप्शन भी दिया गया है, तो आप लोग वीडियो के comment सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट क्लास में उन सभी विद्यार्थियों का नाम लिया जाएगा जो भी बच्चे आंसर देते हैं, ठीक है। चलिए
चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा।